Hello student, welcome to back my YouTube channel D K life study में आपका स्वागत है। तो चलिए, जैसा कि देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो twelfth class का मासिक एग्जाम का यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड answer key लेकर आए हैं, जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड तीस में तीस यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। अगर आपका एग्जाम हो गया है फ्रेंड तो मिला लीजिए, अगर आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो हंड्रेड परसेंट यही क्वेश्चन आने वाला है। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड twelfth class का political science का answer key लेकर आए हैं। मासिक परीक्षा जो देख सकते हैं यहाँ पे पच्चीस तारीख का जो पेपर है, इस तरह से क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया था। तो चलिए चलिए देख सकते हैं पहला जो क्वेश्चन है कि यहाँ पे पूछा गया था कि संसदीय प्रणाली का मुख्य कार्यपालिका कौन है। देख सकते हैं संसदीय प्रणाली का जो मुख्य कार्यपालिका होते हैं वह प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री, यानी प्राइम मिनिस्टर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है, देख सकते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन है कुछ इस तरह से क्वेश्चन आया था कि केंद्रीय मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी है। देख सकते हैं केंद्रीय जो मंत्री परिषद हैं किसके प्रति उत्तरदायी हैं, तो देख सकते हैं दो का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा अध्यक्ष के प्रति उत्तरदायी है। किसका? लोकसभा अध्यक्ष। चलिए यहां पे देख सकते हैं तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य को मनोनयन करते हैं। देख सकते हैं राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य को मनोनयन करते हैं, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी बारह सदस्य का। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं चार नंबर जो प्रश्न है कि राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है। राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, तो देख सकते हैं राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। कौन करता है? राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि राज्यसभा के सभापति कौन है। देख सकते हैं राज्यसभा के सभापति कौन है, पांच का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी उपराष्ट्रपति। राज्यसभा के सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति। चलिए छह नंबर प्रश्न में देख सकते हैं कि राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी, तो देख सकते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद की जो स्थापना हुई थी वह उन्नीस सौ बावन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में हुआ था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी। देख सकते हैं मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, तो यहाँ पे देख सकते हैं मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी वह उन्नीस सौ छह में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छह में हुआ था। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि देख सकते हैं भारत के प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? देख सकते हैं भारत के प्रथम महिला राष्ट्रपति थी श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। कौन थी? देख सकते हैं श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड थोड़ा नंबर में इधर उधर हो गया है क्योंकि देख सकते हैं प्रश्न भेजा गया था तो यहाँ पे सीरीज वाइज नहीं बना सके। देख सकते हैं आप लोग क्वेश्चन से डायरेक्ट मिला लीजिए कि निम्न में से कौन एक पूर्ण राज्य नहीं है। देख सकते हैं राज्य नहीं है, दिल्ली हो जाएगा फ्रेंड, दिल्ली है जो एक पूर्ण राज्य नहीं है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, नाटो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? देख सकते हैं नाटो की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में। कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना हुई थी। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं बाईस नंबर जो क्वेश्चन है, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? देख सकते हैं विश्व बैंक का जो मुख्यालय वाशिंगटन है। कहाँ है? वाशिंगटन, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे भारत का अंतिम गवर्नर जनरल पूछा गया है, अंतिम पूछा गया है फ्रेंड, प्रथम रहता तो लॉर्ड माउंटबेटन हो जाता। और यहाँ पे देख सकते हैं भारत का प्रथम गवर्नर, देख सकते हैं भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का अंतिम गवर्नर जनरल हो जाएगा फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं माउंटबेटन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लॉर्ड माउंटबेटन हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि प्रथम परमाणु परीक्षण कब हुआ? देख सकते हैं प्रथम परमाणु परीक्षण कब किया गया? उन्नीस सौ चौहत्तर में। कब किया गया था? उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया था प्रथम परमाणु परीक्षण। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, पंचायती राज्य का सर्वोच्च संस्था। देख सकते हैं पंचायती राज्य का जो सर्वोच्च क्षम जो देख सकते हैं सर्वोच्च संस्था है वह हो जाएगा, देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी, यानी जिला परिषद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जिला परिषद हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं छब्बीस नंबर कि भारतीय संसद के उच्च सदन, उच्च सदन को क्या कहते हैं? तो उच्च सदन को राज्यसभा कहते हैं। क्या कहते हैं? राज्यसभा कहते हैं। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो देख सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्यालय दिल्ली में है। कहाँ है? दिल्ली में है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्यालय दिल्ली में है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पंचायत समिति के प्रधान कौन होते हैं? तो पंचायत समिति के जो प्रधान होते हैं सरपंच होते हैं। कौन होते हैं? पंचायत समिति के प्रधान सरपंच होते हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, नगर निगम के प्रधान कौन होते हैं? नगर निगम के प्रधान होते हैं मेयर होते हैं। कौन होते हैं? मेयर होते हैं। नगर निगम के जो प्रधान मेयर होते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा क्या है? तो भारत में वयस्क जो मताधिकार की उम्र सीमा है अठारह वर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अठारह वर्ष हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राज्य के मुख्यमंत्री का नियुक्ति कौन करता है? तो देख सकते हैं राज्य के मुख्यमंत्री का नियुक्ति करता है राज्यपाल। कौन करता है? राज्यपाल, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के किस भाग में जुड़ा है? देख सकते हैं मौलिक अधिकार है जो भारतीय संविधान के किस भाग में जुड़ा है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा सातवां भाग में। किस भाग में? सातवां भाग में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस वर्ष भारतीय संविधान को स्वीकार किया गया? देख सकते हैं छब्बीस, देख सकते हैं भारतीय संविधान को स्वीकार किया गया था उन्नीस सौ पचास में, लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद अनुच्छेद में संशोधन प्रक्रिया वर्णित है? देख सकते हैं कि संविधान के किस संशोधन में जो जो किस अनुच्छेद में संशोधन की प्रक्रिया है, तो यह हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। क्या हो जाएगा? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति शासन व्यवस्था, देख सकते हैं राष्ट्रपति शासन लगता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। कब लगता है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि राज्यपाल का कार्यकाल, देख सकते हैं राज्यपाल का कार्यकाल, तो राज्यपाल का कार्यकाल पांच वर्ष का हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पांच वर्ष का हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश की नियुक्ति है वह देख सकते हैं कौन करता है, ऑप्शन सी हो जाएगा राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सरकार के कितने अंग होते हैं? देख सकते हैं सरकार के कितने अंग होते हैं, तो देख सकते हैं चौदह का ऑप्शन बी हो जाएगा, सरकार के तीन अंग होते हैं। कितने? तीन अंग होते हैं। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि बिहार में पंचायती राज में महिलाओं को कितनी प्रतिशत आरक्षित दी गई है? देख सकते हैं कितनी प्रतिशत आरक्षित दी गई है, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पचास प्रतिशत। कितना? पचास प्रतिशत आरक्षित दी गई है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है सूचना का अधिकार आंदोलन की शुरुआत किस राज्य में हुआ? तो सूचना का अधिकार आंदोलन की शुरुआत राजस्थान में हुआ था। कहाँ हुआ था? राजस्थान में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? देख सकते हैं भारत में प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में हुआ था। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे तीस प्रश्न आया था, बिल्कुल तीस में तीस आप लोग मिला लीजिए, क्योंकि देख सकते हैं नंबर में थोड़ा आगे पीछे हो गया फ्रेंड, लेकिन आंसर बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट बताए हैं, आप लोग क्वेश्चन से डायरेक्ट मिला सकते हैं। तो चलिए I hope आप लोग समझ गए हो, तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड। ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, ताकि पल पल की अपडेट यहां से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में कल फिर से हम ज्योग्राफी का answer key लेकर आए हैं। तो चलिए I hope आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।